अब कौन कौन से क्वेश्चन आपको कंपलसरली देख कर जाने हैं वो आप यहाँ पर आगे दिखाते हैं। यह है चैप्टर वन पॉइंट वन का question number second. Question number second में आप ये देख रहे हैं, यहाँ पर जो आकृति दी गई है, ऐसा हो सकता है, यह संभव है, डिज़ाइन डायग्राम आपको यही रहे, बस नंबर जैसे यहाँ पर बी सी का मान दिया गया है फोर, ये बी सी फोर है, ए डी एट है, तो हो सकता है ये नंबर चेंज कर दे, लेकिन क्वेश्चन यही हो सकता है। तो आप जाने के पहले इसे एक बार अवश्य देख लेंगे टू मार्क्स के लिए। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड आप बताते हैं कौन सा इसमें है, ये होगा आपका, आइए ये आपका है बी पी टी। बी पी टी समानुपात का मूलभूत प्रमेय, इसको देखना बहुत ज़रूरी है। थ्री मार्क्स के लिए ये क्वेश्चन आपके लिए हो सकते हैं, आने के लिए संभावित हों। ध्यान देना, very very important theorem for you in the exam coming by the next twenty six of the March. अब ये क्वेश्चन देखने के बाद आइए देखते हैं और क्वेश्चन आप कौन से देखने हैं। समानुपात के मूलभूत प्रमेय पर आधारित आपका क्वेश्चन ये है, आपको सॉल्व करना होगा। देखिए एक्सरसाइज नंबर वन, ये आपका एग्जाम्पल है। एग्जाम्पल नंबर वन आप जरूर सॉल्व कीजिए और इसके साथ साथ आइए हम आपको एक क्वेश्चन और देते हैं जो आपके अगले चैप्टर में है, वो भी बिल्कुल इसी तरह है। इन दो में से एक के आने की प्रबल संभावनाएं बन रही हैं, इसको आप जरूर देखें। यह है क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पेज नंबर थर्टीन पे example number question number two, जो आपने एग्जाम्पल में देखा बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है ये। इसे आप सॉल्व करना ना भूलें, सॉल्व करेंगे तो आप बहुत ही फायदे में रहेंगे, वरना आप जानते हैं क्या होगा। अब इस क्वेश्चन के बाद में और कौन सा क्वेश्चन आप करना है, आइए देखते हैं आगे। आपके टेक्स्ट बुक के पेज नंबर फिफ्टीन पर क्वेश्चन नंबर टेन, ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन है। इसे देखे बिना आप एग्जाम में प्लीज़ कदापि न जाएं, इसे अवश्य देखें। ये थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आपके लिए संभावित क्वेश्चन हो सकता है। अब इस क्वेश्चन के बाद आइए देखते हैं और कौन सा क्वेश्चन आपको देखना है। ये है पेज नंबर ट्वेंटी का example number four, activity based question है। आप इसे देख करके जाएं, ये आपके लिए संभावित हो सकता है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसमें देखें, in the adjoining figure B P is the perpendicular A C, C Q is the perpendicular A B, A P C and A Q B are the collinear, then prove. आपको प्रूव करना है कि triangle A P B and A Q C similar है, ये आपको सिमिलर प्रूव करना है। आप इसे कर सकते हैं, इसे एक बार अवश्य देखें क्योंकि अभी आपके पास अभी भी thirty six to forty eight hours का टाइम है। इस क्वेश्चन को देखने के बाद में और और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपका है chapter number one point three. One point three में क्वेश्चन नंबर टू आप अवश्य देख कर जाएं, क्योंकि यह समरूपता पर आधारित क्वेश्चन है। इसका आप इसमें आ, किसका मान निकालना है, आपको ये प्रूव करना है क्या ये सिमिलर है, ये ट्रायंगल आपको सिमिलर प्रूव करना है। आगे क्वेश्चन आप देख लें। हाँ, जो एग्जाम्पल मैंने पहले दिया था प्रूव करने के लिए उसी पर आधारित ये क्वेश्चन है। वहाँ पर आपको दोनों त्रिभुजों को समरूप करना था, यहाँ पर भी आपको समरूप करना ही होगा। करने के बाद में आपको हल करना होगा। इसमें ए सी का मान निकालना है। ये पेज नंबर इक्कीस का क्वेश्चन नंबर फोर आपके लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकता है। ये है page number twenty two, question number eight. आप देखिए बहुत सिंपल क्वेश्चन है, आपको यहाँ पर इसको प्रूव करना है। Triangle A B P similar to triangle C D P, मतलब त्रिभुज ए बी पी समरूप त्रिभुज C B C D P, इसे आप प्रूव कर सकते हैं। देखिए दो चीज़ें आपको यहाँ पर दी गई हैं, A P upon C P equal to B P upon D P, और आप एक एंगल ये भी दिखा देना अपने मन से, यह अपोजिट एंगल सम्मुख कोण बराबर हैं, ये समरूप हो जाएगा। और इस क्वेश्चन को करने के साथ साथ में इस क्वेश्चन को करना बिल्कुल ना भूलें, क्योंकि ये थ्री मार्क्स का क्वेश्चन है। थ्री मार्क्स का क्वेश्चन आप यहाँ पर प्रूव करना है, प्रूव करना है C A square equal to C B into C D. इसमें करना क्या है, आप इसमें दिया है ये कोण डी वाला कोण जो है ना ये ए के बराबर है, माने बड़े त्रिभुज का कोण ए और ए डी सी का डी बराबर है। आप त्रिभुज ए बी सी और ए डी सी, त्रिभुज ए बी सी और ए डी सी ले लीजिए और इस त्रिभुज को आप समरूप कर देंगे। कैसे? ये कोण बड़े त्रिभुज का कोण ए छोटे का डी बराबर दिखाइए और दोनों का कोण सी आप कॉमन एंगल दिखा करके इसको समरूप कर सकते हैं। समरूप करने के बाद में इसको आप इस सवाल को आसानी से आ जाएगा। ये था क्वेश्चन नंबर आपका नाइन। अब ये आपके सामने है one point four, one point four में कौन सा क्वेश्चन करे कौन छोड़े, ये सिमिलरिटी पर आधारित क्वेश्चन है। समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात उनके संगत भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है, इस नियम पर है। इसमें पांच क्वेश्चन हैं, one two three four five. निश्चित रूप से इन पांच क्वेश्चन को आप एग्जाम में जाने के पहले अवश्य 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 देखिए। इन पांच क्वेश्चन में कम से कम दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे ही, ये गारंटी है, ठीक है। अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन सा आपके लिए जरूरी है। नेक्स्ट उसी पेज पर क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दिख रहा है seven seven activity based question है। इसे आप जरूर कीजिए, एक बार एक नज़र देखिए, आपको आसानी से आ जाएगा, क्योंकि चूंकि आप पूरा कर चुके हैं, रिवाइज कर चुके हैं, प्रैक्टिस कर चुके हैं, इसलिए इसको करना बहुत ज़रूरी हो जाता है। अब इसके बाद कौन सा क्वेश्चन कर, ये रहा आपकी ज्योमेट्री का second chapter Pythagoras theorem. Pythagoras theorem में आपको ये थ्योरम निश्चित रूप से करके जाना चाहिए, क्योंकि ये थ्री या फोर मार्क्स के आपके क्वेश्चन के लिए, आपके पेपर के लिए बहुत ज़्यादा संभावित है। ये आप कर चुके होंगे। एक बार ओनली वंस इसे आप अपनी नोटबुक में पेन लेकर के प्रैक्टिस अवश्य करें, क्योंकि यह प्रमेय आपके लिए ज़रूरी प्रमेय है।
पाइथागोरस प्रमेय के चैप्टर से टू पॉइंट वन में आप ये क्वेश्चन देखिए, आपको पता करना है identify with reason which are the following are Pythagorean triplet. आप ये पता कीजिए कि क्या ये पाइथागोरस ट्रिक है, पाइथागोरस त्रिक है, या यही क्वेश्चन रिपीट कर पूछा जाएगा क्या ये तीनों भुजाएं समकोण त्रिभुज की हैं। दोनों का मतलब सेम है। दोनों में आप करते क्या हैं, आप सबसे बड़ी भुजा लेते हैं, सबसे बड़ी भुजा, जैसे एग्जाम्पल देखिए, सबसे बड़ी भुजा लेते हैं, उसका वर्ग करते हैं, बाकी दोनों भुजाओं के वर्गों का योगफल करते हैं। अगर दोनों छोटी भुजाओं के वर्गों का योगफल बड़ी भुजा के वर्ग के योगफल के बराबर आ जाता है तो बोलते हैं हाँ यह त्रिभुज समकोण त्रिभुज है या यह पाइथागोरस ट्रिपलेट है। अगर बराबर नहीं आता है तो ये पाइथागोरस ट्रिपलेट नहीं है। ये क्वेश्चन आपको आता है, इसे टाइम वेस्ट नहीं करूँगा, फिर भी एक बार आप प्रैक्टिस जरूर करें। अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन कौन था। Question number second and third, ये दोनों एक ही नियम पर आधारित हैं। इसे हम ज्योमेट्रिकल मीन या ज्यामितीय माध्य के नियम से निकालते हैं। जैसे ये देखिए एन क्यू, ये एन क्यू ज्यामितीय माध्य है, N Q square equal to क्या होता है, N Q square equal to M Q into P Q. वही सवाल ये भी है, वही ये भी है। इसमें एक क्वेश्चन आपका दो नंबर के लिए या तीन नंबर के लिए आना संभव है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, question number four and five, four and five, ये क्वेश्चन नंबर फोर है वो आपके तीस साठ नब्बे, तीस साठ नब्बे के नियम पर आधारित है। तीस साठ नब्बे का जो प्रमेय है आपके कोर्स में नहीं है, लेकिन इस पर आधारित प्रमेय नहीं है, लेकिन इस पर बेस्ड क्वेश्चन आपको सॉल्व करने को आते हैं, आ सकते हैं और आएंगे। ये तीस साठ नब्बे का है। इसमें क्या है, तीस अंश के सामने एक भुजा कर्ण की आधी होती है और साठ अंश के सामने एक भुजा कर्ण की करणी में तीन बटे दो गुनी होती है। और उसी तरह से पांचवा क्वेश्चन आपका है forty five forty five ninety, पैंतालीस पैंतालीस नब्बे का प्रमेय। अब इस प्रमेय में से प्रमेय नहीं है, लेकिन प्रमेय पर आधारित क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। इन दोनों क्वेश्चन को चौथे और पांचवें के अवश्य ही देख लीजिए जाने के पहले। अब तक हम लोग आ चुके हैं प्रॉब्लम सेट नंबर टू में। प्रॉब्लम सेट नंबर टू में क्वेश्चन सारे आप देख लीजिए। ये क्वेश्चन आपको मैं बता चुका हूँ। जैसे पहले था ट्रिपलेट ज्ञात करना है, इसमें पाइथागोरस है कि नहीं वो ज्ञात करना है। और क्वेश्चन नंबर थर्ड में क्या है, थर्ड में है थर्ड में है ये से आप भी जैसे आपने पहला क्वेश्चन किया था ये पाइथागोरस ट्रिपलेट है कि नहीं है, वही सवाल है, इसको आप अवश्य कीजिए। और ज़रा ये देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है, आपको पहले क्वेश्चन वन मार्क लिया सकता है। माने एक ट्रायंगल है, उसकी साइड ए बी सी है, तो A square plus B square equal to C square, अगर ऐसा है तो क्या वह त्रिभुज ऑब्ट्यूस होगा, अक्यूट होगा, इक्विलेटरल होगा या राइट एंगल होगा। अब अगर मतलब किसी त्रिभुज में एक भुजा का वर्ग अन्य दोनों भुजाओं के वर्गों के योगफल के बराबर आता है तो निश्चित रूप से वह समकोण त्रिभुज होता है। आपका राइट आंसर होगा राइट एंगल ट्रायंगल।
क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, find the perimeter of square of its diagonal is ten under root two. ध्यान दो, बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा चेंज हो सकता है इसमें डिजिट या सवाल का तरीका। माने एक वर्ग की भुजा दी जाएगी तो विकर्ण ज्ञात करना है, या विकर्ण दिया जाएगा तो भुजा ज्ञात करनी है। आप इसका सूत्र याद रखिए, वर्ग का विकर्ण बराबर, वर्ग का विकर्ण बराबर होता है भुजा करणी में दो। मतलब अगर भुजा दी गई है आप विकर्ण ज्ञात कर सकते हैं, विकर्ण दिया है तो भुजा ज्ञात कर सकती है। इसमें आप डायगोनल दिया गया है तो आप पहले भुजा ज्ञात करेंगे। कैसे? वर्ग का विकर्ण बराबर भुजा करणी में दो, मतलब दस करणी में दो बराबर भुजा करणी में दो, दोनों तरफ दो को आप कैंसिल कर दीजिए, भुजा बराबर दस आ जाएगा। जब भुजा बराबर दस आ जाएगा तो आपको निकालना है इसका पेरीमीटर, परिमिति। वर्ग की परिमिति बराबर होता है भुजा गुणे चार, तो जब भुजा गुणे चार करें तो आंसर आएगा आपका फोर्टी, फोर्टी आपका यहाँ पर है डी। ठीक है, अब ये क्वेश्चन हो गया। नेक्स्ट आप यहाँ देखेंगे, आप क्वेश्चन नंबर एट, एट में आप देखेंगे, आप इस रिपीट करिए। जब क्वेश्चन नंबर आप थर्ड सेकंड पक्का देखिए, इसमें का वन मार्क का टू मार्क क्वेश्चन आता है। पहला क्वेश्चन है find the height of equilateral triangle having side two a, माने एक समबाहु त्रिभुज है उसकी भुजा दो ए है, उसकी ऊंचाई ज्ञात करनी है। समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई याद रखना, समबाहु त्रिभुज की ऊंचाई बराबर होता है करणी में तीन बटे दो गुणे भुजा। ये सूत्र याद रखना, ये सवाल पक्का आएगा। जब करणी में तीन बटे दो गुणे भुजा कितनी है, दो ए है ना, तो दो दो से कट जाएगा, करणी में तीन ए इसका उत्तर आएगा। इसी प्रकार से आप दूसरा भी जरूर देखें, तीसरा देखें और चौथा देखें, आपका ये क्वेश्चन इस तरह से आकर के आपको पूरे नंबर दे जाएगा। ठीक है, अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या हमको मिलता है।
स्कैन करें और पाएं आपके सभी सवालों।
ये देखिए प्रॉब्लम सेट का क्वेश्चन नंबर सेवन आपको सॉल्व करना है, और ऐसा ही इसी नियम पर आधारित क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जाके देखिए, उसमें प्रूव करना है। दोनों क्वेश्चन का सॉल्व करने का तरीका सेम है, ये हॉट क्वेश्चन में आता है, इसे आप देख लेंगे तो बड़े प्रश्न में आपको बड़ी ही सुविधा होने वाली है। ठीक, एग्जाम एग्जाम में जाने के पहले question number eleven hot question देखना ना भूलें, बहुत सिंपल था, पाइथागोरस के नियम पर आधारित क्वेश्चन है, ये आपका क्वेश्चन हो जाएगा। ये रहा chapter number third. Chapter number third में आपका ये प्रमेय इंपॉर्टेंट है, कौन सा है? Tangent tangent segment drawn from the external point to a circle are the congruent, माने किसी वृत्त के बाह्य बिंदु से खींची गई स्पर्शरेखाएं सर्वांगसम होती हैं। इसको आप अवश्य ही करें क्योंकि आपके एग्जाम में तीन नंबर का प्रमेय बनकर आता है। और ध्यान रखना, ये करने के बाद में ये क्वेश्चन एग्जाम्पल नंबर वन करना न भूलें, क्योंकि उसी थ्योरम पर आधारित ये क्वेश्चन है। जरा देखिए कैसे है। इसमें देखिए ए सी बी का मान दिया है बावन दिया है, ए सी बी बावन दिया है।
और आपको डी का मान निकालना है। अब जरा देखना, ए डी बी सी एक चतुर्भुज हो गया। चतुर्भुज में चारों कोणों का योगफल तीन सौ साठ होता है। ए का मान नब्बे आप पक्का जानते हैं, बी का मान नब्बे पक्का जानते हैं, सी का मान बावन है, तो डी का मान आप तीन सौ साठ करके मान निकाल सकते हैं। और सुनिए, कभी कभी ये भुजा यहाँ आगे बढ़ा दी जाएगी, आपको इसका मान देगा बावन, जब इसका मान बावन देगा तो यहाँ से आप यहाँ आइए, क्योंकि जब ये कोण बावन है तो ये बावन हो जाएगा चेष्टा कोण से, तब भी आप इसको निकाल सकते हैं। इसमें का क्वेश्चन आप करना भूलेंगे नहीं। ये रहा आपका chapter number three point two. Three point two में आपके यहाँ पर ए, यहाँ क्वेश्चन नंबर देखिए वन टू थ्री, ये तीन क्वेश्चन हैं। तीन क्वेश्चन नियम एक ही होता है कि बाह्य स्पर्शी वृत्तों के केंद्र के बीच की दूरी उनकी त्रिज्या के योगफल के बराबर होती है और अंतःस्पर्शी वृत्तों के केंद्र के बीच की दूरी उनके त्रिज्याओं के अंतर के बराबर होती है। माने अगर बाह्य स्पर्शी हैं त्रिज्याओं का योगफल होगा, अंतःस्पर्शी हैं त्रिज्याओं का अंतर होगा। इन तीन सवाल को करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे क्योंकि ये आपको कल के एग्जाम में अवश्य मिल जाएंगे। अब आइए देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या। थ्री पॉइंट थ्री में क्वेश्चन नंबर वन आप जरूर करेंगे, ये देख कर जाएंगे एक बार, एक नज़र देख। थ्री पॉइंट थ्री का क्वेश्चन नंबर थर्ड भी आपके लिए बहुत ही ज़रूरी हो सकता है, इसको देखना ना भूलें। थर्ड चैप्टर का ये थ्योरम है, theorem of cyclic quadrilateral, opposite angles of the cyclic quadrilateral are supplementary, माने चक्रीय चतुर्भुज के सम्मुख कोणों की जोड़ियाँ संपूरक होती हैं, मतलब एक सौ अस्सी होती हैं। इसे आप अवश्य करें, सिंपल सा प्रमेय है, आपके लिए बहुत आसान होगा नंबर पाने के लिए। अब थ्री पॉइंट फोर से कौन कौन क्वेश्चन आप करके जाएंगे, question number one, two and three, ये क्वेश्चन आपको करके ही जाना है एग्जाम में जाने के पहले। ये क्वेश्चन बड़े आसान आसानी से हो जाएंगे, बड़े आराम से हो जाएंगे, आपको पूरा नंबर दे के जाएंगे। क्वेश्चन नंबर वन ए के लिए जो आपके लिए ऑप्शनल क्वेश्चन आते हैं उसके लिए आपका ये चैप्टर का प्रॉब्लम सेट का वन टू थ्री आप इसे देख के जाएँ। वन टू थ्री के बाद में मैंने वन टू थ्री से लेकर के टेन तक नाइन तक आप यहाँ देख के जाएंगे तो आपके लिए बड़ा आसान रहेगा। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन, बहुत आसान क्वेश्चन है। अब आगे देखते हैं कौन क्वेश्चन आप करने हैं। हॉट क्वेश्चन में ये क्वेश्चन नंबर आपका फाइव है, सिद्ध करना कि चतुर्भुज ए बी सी डी एक रोम्बस है, एक सम चतुर्भुज यहाँ पर होता है, ठीक है, पैरेललोग्राम ये है आपका। आगे जा क्वेश्चन देखते हैं। अब तक हम लोग आ चुके हैं practice set number four point one, आप कंस्ट्रक्शन है, रचना है। रचना में आप ध्यान देना question number one and question number four, आप बीस का भी देख सकते हैं, सॉरी क्वेश्चन नंबर वन नहीं, question number two and four, two and four में ऐसा ही क्वेश्चन या फिर यही क्वेश्चन आपको निश्चित रूप से फोर मार्क्स या थ्री मार्क्स के लिए कल मिलेगा। इसलिए जब मिलेगा आपको पता हो गया है, आप एक बार इसकी प्रैक्टिस अवश्य करें, आपके लिए बहुत ही लाभदायक और आसान हो जाएगा नंबर लेने के।
फोर पॉइंट टू में आपको स्पर्श रेखाओं की रचना करनी है। विभिन्न चीज़ें होती हैं, इसमें पहला रचना ये दो नंबर के लिए आप देख लीजिए, construct tangent of circle with the centre P and radius three point two centimetre at any point M L. आप एक थ्री पॉइंट टू सेंटीमीटर का एक सर्कल लेंगे, ऐसा सर्कल बना लेंगे, उस पर इसका सेंटर जो होता है आपका P रहेगा और यहाँ पर कोई M ले लेंगे, M यहाँ ले लिया M, ठीक है। इसी M पर आपको टेंजेंट खींचना है स्पर्श रेखा। कैसे करते हैं देख लीजिए। पहले तो आप क्या करेंगे, इसको मिलाते हुए एक लंबी रेखा यहाँ पर खींच देंगे। अब प्रकार की नोक रखेंगे बिंदु यम पर, एक चाप इधर एक चाप इधर। अब यहाँ पर प्रकार की नोक रख करके आधे से अधिक दूरी लेकर के एक चाप इधर एक इधर एक इधर, अब ये खींच देंगे, आपको जाएगा। तो इस चैप्टर में पूरा रचना इसी आधार पर है, आप इसको अवश्य करके। अगली रचना है किसी वृत्त के बाह्य बिंदु से स्पर्श रेखा खींचना। आप जानते हैं वो सवाल आप इसको करें। क्वेश्चन नंबर सेवन है और क्वेश्चन नंबर फाइव है। बहुत आसान है, इसको आप करके जाएंगे, आपके लिए एग्जाम में बहुत ही सहायक होगा। अभी chapter number five point one में आपको क्या करना, दूरी का सूत्र कंफर्म कर लीजिए। दूरी का सूत्र कंफर्म करके आपको ये डिस्टेंस निकालने के जो क्वेश्चन है ये करिए। और ये चैप्टर पूरा का पूरा दूरी के सूत्र पर ही डिपेंड करता है। आप डिस्टेंस निकाल सकते हैं या आप ये पता लगा सकते हैं determine whether the points are collinear. आपको ये पता लगाना है कि बिंदु ए, बिंदु बी, बिंदु सी, ये तीनों बिंदु एक रेखीय हैं कि नहीं है। आप यहाँ पे दूरी का सूत्र लगाएंगे। इतना ही नहीं, इसमें आपको ढेर सारे प्रश्न हैं, इस साइड में देखेंगे। आपको सिद्ध करना है ये रचना पैरेललोग्राम है, ट्रायंगल है, रोम्बस है। आप क्या अगर मान लो आप सिद्ध करना है कि ये पैरेललोग्राम है, ध्यान देना यहाँ पर। अब ये एक पैरेललोग्राम मैं बना देता हूँ, यहाँ पर देखिए ऐसे है, ऐसे है, ऐसे, ठीक है। ये आपका P है, Q है, R है, S है। तो आप यहाँ पर ध्यान देना, आप डाइजेस्ट में जब पढ़ने जाते हैं तो केवल यहाँ पर चार भुजाओं को निकाल कर बता देता है, आपको चार नहीं छह भुजा निकालनी होगी। क्या पी क्यू का डिस्टेंस निकाल लीजिए और एस आर निकाल लीजिए, आप देखेंगे P Q equal to S R आएगा। फिर पी एस और क्यू आर निकाल लीजिए, ये भी इक्वल आएगा। मतलब अब जब सम्मुख भुजाएं सर्वांगसम हो गई, ये समचतुर्भुज भी हो सकता है, समांतर भी हो सकता है, वर्ग भी हो सकता है। तो आप पता कैसे करेंगे कि ये एक पैरेललोग्राम है, तो आप ये भी निकालेंगे, विकर्ण डायगोनल, डायगोनल निकालेंगे। अगर सम्मुख भुजाएं बराबर हो जाएं और इसके विकर्ण इक्वल ना हो, कॉन्ग्रुएंट ना हो, तो ये जो आकृति है, ये जो क्वाड्रिलेटरल है, यह आपका पैरेललोग्राम होगा। इस आधार पर इसमें के सारे प्रश्न आप निकाल कर हल कर सकते हैं। फाइव पॉइंट टू में आपका विभाजन के सूत्र से निकालना है, एम एन का मान निकालना है। एक विभाजन का सूत्र होता है, एक मध्य बिंदु का सूत्र होता है x one plus x two बटे दो, और एक मूल बिंदु से दूरी, याद रखना मूल बिंदु से दूरी बराबर होता है, मान distance from the origin point under root x square plus y square, ठीक है। और एक है किसी त्रिभुज का केंद्र बिंदु ज्ञात करना। त्रिभुज में तीन भुजाएं दी गई, आई एग्जाम्पल हम इसको देखते हैं, यहाँ पर है।
ये क्वेश्चन नंबर सातवां, क्वेश्चन नंबर सातवां ये बिंदु आपको दिए हुए हैं, आपको इसके केंद्रों मीन्स आपको सेंट्रॉइड ज्ञात करना है। तो सेंट्रॉइड का सूत्र आप जानते हैं, x one plus x two plus x three बटे तीन y one plus y two, ऐसे निकाल y one plus y two plus y three बटे तीन। तो ये आप निकाल कर त्रिभुज का केंद्रों निकाल सकते हैं और नंबर इसका। ये रहा चैप्टर आपका सिक्स ट्रिग्नोमेट्री। ट्रिग्नोमेट्री के छोटे छोटे क्वेश्चन आपको हल करने होते हैं, सूत्र पर आधारित होता है। ये देखिए यहाँ पर ये जितने क्वेश्चन है इसको आप जरूर देखिए, क्योंकि इसमें का एक नंबर का क्वेश्चन आपको आता ही है करने के लिए। और बाकी रह गई बात प्रूव करने की, प्रूव करने के लिए आप क्वेश्चन नंबर सिक्स में आएंगे। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप पहला क्वेश्चन देख सकते हैं, पहले के बाद में हॉट क्वेश्चन में आप तीसरा देख सकते हैं, तीसरे के बाद में आप पाँचवा देख सकते हैं और छठवां देख सकते हैं। और हॉट क्वेश्चन में आप देखने जाएंगे उसमें आपको यहाँ पर नाइन्थ और नाइन्थ और इलेवेंथ मिल जाएगा। ये क्वेश्चन आप पूरा करके इस प्रकार से आप पूरा ज्योमेट्री रिवाइज कर सकते हैं। और ध्यान रखना, आप तैयारी कर चुके हैं और आप पढ़ेंगे भी, सारा विषय पढ़िए, सारा कोर्स पढ़िए, लेकिन जो क्वेश्चन यहाँ बताए जाते हैं उसको करना न भूलें। अगर भूलेंगे तो आप पछताएंगे, क्योंकि इसमें से ढेर सारा क्वेश्चन आपको कल के पेपर में मिलने ही वाला है। तो thank you very much, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसी ही उपयोगी जानकारी लेकर के। तब तक आप वीडियो देखते रहिए, एंजॉय करते रहिए, अच्छे नंबर लाते रहिए।